उत्तराखण्ड मुक्त विश्वविद्यालय के सामुदायिक रेडियो Hello Haldwani 91.2 एफएम के सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार। आप जानते ही हैं कि किसी भी देश की अर्थव्यवस्था में लघु उद्योग क्षेत्र एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसलिए हर साल छोटे व्यवसायों के महत्व और योगदान को पहचानने के लिए और देश भर में विकास को प्रोत्साहित करने के लिए 30 अगस्त को राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस मनाया जाता है। पहली बार 30 अगस्त 2011 को सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय ने नई दिल्ली में लघु उद्योग में उद्यमियों के लिए एक सम्मेलन का आयोजन किया और पुरस्कार देने के लिए एक कार्यक्रम भी आयोजित किया। आप सभी ने भी लघु उद्योग के बारे में कभी ना कभी ज़रूर सुना होगा। यह एक ऐसा उद्योग है जिसे कोई भी व्यक्ति छोटे पैमाने पर शुरू कर सकता है और आर्थिक रूप से सशक्त हो सकता है। लघु उद्योग को तीन सेवा क्षेत्रों में बांटा जाता है, सूक्ष्म उद्योग, लघु उद्योग एवं मध्यम उद्योग। और इस सभी को भूमि व भवनों को छोड़कर निवेश की गई राशि के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। लघु उद्योगों में संयंत्र व मशीनरी में निवेश 10 करोड़ से ज़्यादा नहीं होता है। सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के अनुसार पहले लोग उद्योग आधार पंजीकरण कराते थे, अब वहीं उन्हें अब उद्यम रजिस्ट्रेशन कराना होता है। लघु उद्योग के अंतर्गत अगरबत्ती बनाना, मोमबत्ती बनाना, साबुन तेल जैसे हर्बल सामान बनाना, कपड़े और चमड़े का बैग बनाना, मसाला बनाना, डिस्पोजेबल कप प्लेट बनाना, paint remover, paper bag, jam jelly अचार बनाना जैसे कई कार्य आते हैं। भारत में सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम में पारंपरिक व आधुनिक दोनों प्रकार के छोटे उद्यम शामिल होते हैं। इस क्षेत्र में आठ उपसमूह होते हैं, जैसे पहला है हथकरघा, दूसरा हस्तशिल्प, तीसरा नारियल जटा जिसे कॉयर कहते हैं, चौथा है रेशम उत्पादन, पांचवा है खादी, छठा ग्रामोद्योग, सातवां लघु उद्योग एवं आठवां है पावर लूम। आपको ये जानकर बहुत अच्छा लगेगा कि एमएसएमई यानी micro small and medium enterprise tool room को भारत के पहले अंतर्ग्रही अंतरिक्ष मिशन मंगलयान यानी मार्स ऑर्बिट मिशन के कम से कम 10 घटक प्रदान करने का श्रेय दिया जा चुका है। एमएसएमई ने चंद्रयान जैसे अन्य अंतरिक्ष उपग्रहों के लिए कई महत्वपूर्ण योगदान दिए हैं। भारत का दूसरा चंद्रमा मिशन यानी चंद्रयान दो, जिसे 22 जुलाई 2019 को भारत के चंद्रमा मिशन ने सफलतापूर्वक लॉन्च किया था, इसमें एमएसएमई ने केंद्रीय उपकरण कक्ष व प्रशिक्षण केंद्र भुवनेश्वर और institute for design of electrical measuring instrument Mumbai के प्रति लॉन्च व्हीकल के क्रायोलॉजिकल इंजन, लूनर ऑर्बिट की नेविगेशनल असेंबली और मून लॉन्च के लिए व्हील असेंबली के कई महत्वपूर्ण घटकों को विकसित करने में योगदान देने के लिए अपना आभार प्रकट किया। इससे हम जान सकते हैं कि कैसे छोटे स्तर से लेकर बड़े स्तर तक लघु उद्योग की महत्ता है।
लघु उद्योग बेरोजगारों को रोज़गार प्रदान कर भारतीय अर्थव्यवस्था की मजबूती में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। भारत जैसे विकासशील देश में जहाँ युवाओं की संख्या काफ़ी ज़्यादा है, ऐसे उद्योग अर्थव्यवस्था में भी अच्छा योगदान दे सकते हैं। इसके साथ ही इस उद्योग के लिए सरकार द्वारा चलाई गई योजनाओं का लाभ भी ले सकते हैं, जैसे प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। यह योजना नया व्यवसाय शुरू करने के साथ साथ व्यापार को बढ़ाने के लिए निश्चित ऋण देती है। यह योजना 8 अप्रैल 2015 को शुरू की गई थी। इस योजना का जो भी ऋण मिलता है, वे बैंकों, आरबीआई, लघु वित्त बैंकों, एमएफआई और एनबीएफसी द्वारा दिए जाते हैं। अगर किसी भी लघु उद्यम को ऋण चाहिए होता है तो सीधे ही इन संस्थानों से संपर्क कर सकते हैं या फिर उद्यम मित्रा डॉट इन के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन भी कर सकते हैं। समय के साथ साथ एमएसएमई मंत्रालय द्वारा कुछ संशोधन भी किए गए हैं, जैसे पहला संशोधन है इसकी परिभाषा में। संशोधन जिसमें सरकार से निवेश और वार्षिक व्यापार दोनों के संयुक्त मापदंड को सम्मिलित करके इसके वर्गीकरण को संशोधित किया गया। दूसरा संशोधन हुआ पंजीकरण में, जो एमएसएमई को बिना किसी दस्तावेज़ व शुल्क के पंजीकरण प्राप्त करने में सक्षम बनाती है। एमएसएमई मंत्रालय ने जीईएम यानी गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस के साथ उद्यम पंजीकरण पोर्टल का एपीआई एकीकरण भी शुरू किया गया है, जिसे एमएसएमई सरकारी खरीद में आसानी से हिस्सा ले सके। इसके बाद है चैंपियंस पोर्टल, जो एमएसएमई की सहायता कर, प्रोत्साहित कर, समर्थन कर और सहायता प्रदान करके पूरे व्यावसायिक जीवन चक्र के दौरान एकल खिड़की की सुविधा प्रदान करता है। फिर है आत्मनिर्भर भारत निधि। इस योजना से एमएसएमई लघु उद्योग के क्षेत्र में अधिक रोज़गार पैदा करने में सहायता करेगा। अगला महत्वपूर्ण संशोधन है उद्यम विकास केंद्रों यानी आईडीसी की स्थापना। इन केंद्रों का उद्देश्य मौजूदा और ऐसे लघु उद्योगों को निरंतरता के आधार पर ग्रामीण उद्यमों पर विशेष ध्यान देने के साथ पेशेवर सलाह व सहायक सेवाएँ प्रदान करके उद्यमी नेताओं का एक नेटवर्क बनाना है। लघु उद्योग स्थानीय रूप से उपलब्ध सामग्री और स्वदेशी तकनीक का उपयोग कर देश के संतुलित क्षेत्रीय विकास में बहुत ज़्यादा योगदान देते हैं। लघु उद्योगों को मुख्यतः तीन भागों में वर्गीकृत किया जाता है, जिसमें से सबसे पहला है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़। आपने सुना ही होगा कि बड़ी कंपनीज़ तैयार माल बनाती हैं, लेकिन वे आमतौर पर सभी भागों को खुद नहीं बनाती हैं। इन कंपनियों के विक्रेता सहायक उद्योग ही होते हैं। सहायक उद्योगों को उन कंपनीज़ के रूप में भी पहचाना जा सकता है, जो बहुराष्ट्रीय कंपनीज़ या मध्यम स्तर के उद्योगों के लिए मशीन बनाती है। दूसरा है सेवा उद्योग यानी सर्विस इंडस्ट्री, जो किसी भी प्रकार के निर्माण में शामिल नहीं होते हैं। ये ज़्यादातर किसी अन्य इंडस्ट्री के बाद उत्पादों की रिपेयर, मेंटेनेंस और अच्छी स्थिति में रखने की प्रक्रिया में साथ होते हैं।
रिपेयर शॉप और मेंटेनेंस उद्योग सेवा उद्योगों की श्रेणी में आते हैं। तीसरा है एक्सपोर्ट यूनिट्स। एक छोटे पैमाने के व्यवसाय को एक एक्सपोर्ट यूनिट के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है यदि उसका कुल निर्यात उसके कुल मैन्युफैक्चरिंग के 50 प्रतिशत से अधिक हो। फिर है कुटीर उद्योग, जो निजी संस्थानों से संचालित होते हैं। इसमें लघु पूंजी निवेश और स्वदेशी प्रौद्योगिकी का उपयोग शामिल होता है। और इस कड़ी में अंतिम पर बहुत महत्वपूर्ण है ग्रामोद्योग, जो उद्योग ग्रामीण क्षेत्र में स्थित होता है और बिजली के उपयोग के बिना माल को तैयार करता है या इस प्रकार की सेवाएँ प्रदान करता है। इन सभी के लिए लघु उद्योग मंत्रालय भारत में लघु उद्योगों की वृद्धि और विकास के लिए नोडल एजेंसी के रूप में कार्य करता है और लघु उद्योगों का संवर्धन करने के लिए मंत्रालय नीतियां बनाता है और उन्हें क्रियान्वित भी करता है। राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम लिमिटेड यानी एनएसआईसी की स्थापना भारत सरकार द्वारा देश में लघु उद्योगों का संवर्धन, सहायता और पोषित करने की दृष्टि से की गई। Ministry of medium small enterprises ने तीन राष्ट्रीय उद्यम विकास संस्थानों की भी स्थापना की, जो प्रशिक्षण केंद्र, उपक्रम अनुसंधान और लघु उद्योग के क्षेत्र में उद्यम विकास के लिए प्रशिक्षण और परामर्श सेवाओं में लगे हुए हैं। जैसे कि हैदराबाद में राष्ट्रीय लघु उद्योग प्रसार शिक्षण संस्थान, नोएडा में राष्ट्रीय उद्यम एवं लघु व्यवसाय विकास संस्थान और गुवाहाटी में भारतीय उद्यम संस्थान। तो श्रोताओं, राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस के अवसर पर आपने जाना कि लघु उद्योग देश के सामाजिक आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। लघु उद्योग कृषि के बाद मानव संसाधन को सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बनाते हैं। ये ऐसी इकाइयाँ हैं जो स्थानीय रूप से सामग्री और स्वदेशी तकनीक का उपयोग कर देश के संतुलित क्षेत्रीय विकास में बहुत ज़्यादा योगदान देती हैं। प्रतिस्पर्धा के इस दौर में निवेश की कमी और घटते रुझान जैसी कई कठिनाइयाँ भी लघु उद्योगों के सामने आती हैं। आशा है कि आज के इस महत्वपूर्ण दिन हम सभी लघु उद्योगों के प्रति जागरूक बने और कोशिश करें कि लघु उद्योगों के ज़रिए लोगों में आत्मनिर्भरता बढ़े और लोगों की आय भी बढ़े। धन्यवाद।